Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ KFC style potato finger की Recipe. ये जो Recipe है KFC में ज़्यादातर मिलते हैं ये फिंगर्स, और इनको जो है बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और crispy. लेकिन ये KFC में जो है काफ़ी ज़्यादा बजट में बहुत कम लोगों के लिए मिलता है खाने को। तो इसको जो है आज हम घर पर ही बनाएंगे, वो भी कम पैसे में, कम खर्च में और बहुत ही ज़्यादा आसानी से। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने तीन आलू ले लिए हैं, इनको मैंने ऊपर से अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं इसको छील लूँगी। तो आलू को जो है बिल्कुल अच्छे से छील लेना है, इस पर बक्कल नहीं छोड़ना और तीनों आलू को ऐसे ही छील लेना है। यहाँ पर मैंने तीन ही आलू लिए हैं, अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा आलू भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैं ये फिंगर बना रही हूँ, तीन से चार लोग आसानी से खा लेंगे तीन आलूओं में भी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इनको जो है पानी में डाल के रख दिया जिससे ये काले ना हो। अब मैं इनको निकाल लूँगी। तो मैंने इनको अच्छे से टिश्यू पेपर से पोंछ लिया या किसी कपड़े से आप इसको पोंछ लें। अब मैं आपको बताती हूँ इसको कट कैसे करना है। जैसे सिंपल हम इसको कतलियाँ कट करते हैं ऐसे ही कट करना है। बस कतलियों से थोड़ा मोटा इसका साइज़ रखना है, क्योंकि ये जो फिंगर बनेंगी थोड़ी मोटी होती हैं, तो इनको थोड़ा मोटा काटना है कतलियों से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना मोटा काटना है, मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि कितना मैं मोटा काट रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर देखिए सारा आलू जो है काट लिया है। अब मैं इसको French fries की शेप में कट कर लूँगी। जैसे मैंने आलू कट कर लिए हैं ऐसे ही इसको लंबे लंबे शेप में कट कर लेना है। मैंने यहाँ पर जो है कुछ French fries कट करके रख लिए हैं और मैं आपको यहाँ पर काट कर बता भी रही हूँ। इस तरीके से लंबा लंबा काट लें, थोड़ा सा मोटा काटें, बिल्कुल बारीक ना काटें, वरना ये जो है एकदम आलू जो है घुल जाएगा, इसलिए थोड़ा सा इसको मोटा रखें शेप में। अब आप देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पर सारे French fries कट कर लिए हैं और बहुत ही ईजिली और बहुत ही अच्छे तरीके से ये कट हो चुके हैं। अब ये काले ना हो इसके लिए मैं इसे डाल दूंगी पानी में। तो जितनी देर मैं और प्रिपरेशन करूंगी इसलिए इसको पानी में डाल कर रख रही हूँ ताकि ये काले ना पड़ जाएं, वरना काले पड़ने से जो है आलू का रंग बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और टेस्ट भी। और इसको जो है मैं ठंडे पानी में डाल रही हूँ, गर्म पानी में इसको ना डाल के रखें। और इसे जो है आप फ्रीजर के पानी में भी डाल के रख सकते हैं और अच्छा बन जाता है उससे ये। फिर देखिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच मैदा। तो मैदे को जो है आप आलू के हिसाब से ले सकते हैं जितने आपके आलू हैं। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच ले रही हूँ, उसके मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं नमक ऐड कर दूंगी। तो मैं यहाँ पर वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ इसमें। अब मैं इसमें one teaspoon red chilli powder add कर रही हूँ और हाफ टी स्पून इसमें मैं ऐड करूँगी चाट मसाला। तो चाट मसाले से जो है टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और इसमें जो है थोड़ा सा इससे चटपटा हो जाएगा। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी दो से तीन पिंच ऑरेंज food कलर। तो इससे जो है कलर बहुत अच्छा हो जाएगा, तो इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कर लें। फिर देखिए इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक चम्मच मैं भर के डाल रही हूँ इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये जो है अच्छे से मिक्स हो जाए सारे पाउडर में। अब यहाँ पर मैं इसको अच्छे से मिक्स करने के लिए इसमें डालूंगी पानी। तो इसको डाल के जो है पेस्ट तैयार कर लेना है पानी को। तो यहाँ पर जो है आपको मैदे को घोलने में थोड़ी दिक्कत आएगी, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको घोलें, क्योंकि हमें इसको जो है थोड़ा गाढ़ा रखना है, इसलिए थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करें जब घोलें।
थोड़ा पानी डालने से जो है आपको आइडिया भी हो जाएगा कि कितना इसमें पानी की ज़रूरत पड़ रही है और इससे जो है आपका बैटर भी अच्छे से घुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा करके तीन बार इसमें पानी डाल दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो है ये यहाँ पर अच्छे से घुल गया है। मैं इसमें और पानी ऐड नहीं करूँगी, बस ये जैसा है इसको ऐसे ही अच्छे से फेंट लूँगी। इसमें जो आपको गुठलियाँ दिख रही हैं ये, इसको अच्छे से फेंट लेना है। तो ये चम्मच की मदद से जो है अच्छे से ब्लेंड नहीं हो पा रहा तो मैं यहाँ पर इसको ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ, क्योंकि इससे ब्लेंड करने से इसकी गुठलियाँ भी खत्म हो जाएँगी और इसका टेक्सचर भी बहुत स्मूथ और क्रीमी हो जाएगा तो इसलिए मैं इसकी मदद से इसको ब्लेंड कर रही हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका टेक्सचर भी कितना ज़्यादा स्मूथ हो गया है और इतना ही गाढ़ा रखना है, इससे गाढ़ा नहीं रखना आपको। तो यहाँ पर जो है मैंने सारा सामान लिया है, मैंने एक प्लेट में लिया है सूखा मैदा जो आपको ये वाइट दिख रहा है और ये मैंने वही पेस्ट है जो मैंने घोल के तैयार किया है और ये मैंने French fries कट कर लिए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ इसको किस तरीके से बनाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये पेस्ट में डाल दिया है आलू, इसको अच्छे से डिप करके मैं निकाल लूँगी और इसके ऊपर जो है कवर मैं करूँगी मैदा, सूखा मैदा मैं इसको अच्छे से कवर कर लूँगी, इसको कोट कर लूँगी अच्छे से। बहुत सिंपल इसको बनाया जाता है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप देखिए बता रही हूँ। ये जो मैंने डिप करके रखा है, मैं इसको सूखे मैदे में कर लूँगी और इसको अच्छे से जो है कोट कर लेना है। तो ये हमारा KFC style potato zinger की तरह ये तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो है इसको कोट करके रख लिया है, मैं आपको दूसरा करके बताती हूँ। अच्छे से इसको उसी पेस्ट में डिप कर लेना है और फिर हम इसको मैदे में अच्छे से लगा देंगे। तो मैदे में आपको जब इसको लगाएँ तो आपको ज़्यादा प्रेस नहीं करना, वरना जो इसका सारा बैटर है वो निकल जाएगा। हल्के हल्के हाथ से इसको घुमाते रहना है और मैदे की प्लेट को हिलाकर इस पर लगाते रहना है, जैसे मैं यहाँ पर देखिए लगा रही हूँ। इससे ये जो है अच्छे से कोट होगा। अगर आप इसको तेज़ प्रेस करेंगे तो सारा बैटर इसमें से छूट जाएगा और ये अच्छे से जो है बन नहीं पाएगा। अब यहाँ पर जो है जैसे जैसे हम इसको बनाते जा रहे हैं तो मैं इसको एक ट्रे में रखती जा रही हूँ ताकि इसमें से जितना भी सूखा मैदा झड़ रहा है वो एक ट्रे पे झड़ जाए किसी भी बर्तन में। तो इसको इसलिए मैं अलग अलग करके रख रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको सबको बना लिया है, मैं इसको ऑयल में फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर जो है मैंने ऑयल को लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको रख रखा है और इसमें फ्राई करूँगी। तेज़ आंच पे इसको फ्राई नहीं करना, वरना ये अंदर तक अच्छे से पक नहीं पाएंगे। तो आप जब इसमें फिंगर्स को डालें तो एक एक करके डालें, एक साथ सारे ना डालें। इससे जो है ये सारे चिपक जाएंगे और अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएंगे। तो एक एक करके स्टेप बाय स्टेप इसमें फिंगर्स को डालते रहें। और इससे जो है अगर आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे तो बहुत अच्छा इनमें क्रिस्प आएगा। हाई आंच पे अगर आप इनको सेक लेंगे तो इनका कलर भी एकदम से ख़राब हो जाएगा और क्रिस्प भी नहीं आ पाएगा। तो इनको जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे ही आप इसको सेक लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो है बहुत अच्छा कलर आ गया, बहुत अच्छे से ये जो है सेक चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी। इनको जब आप ऑयल में से निकालें तो किसी स्ट्रेनर की मदद से, जैसे मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ, या फिर किसी चावल के कपगीर की मदद से निकाल लें। इससे जो है सारा ऑयल इसका कढ़ाई में ही रह जाएगा और ये अच्छे से तैयार हो जाएंगी। तो लीजिए रेडी हो गए हमारे KFC style potato zinger. बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही टेस्टी। इनको जो है हरी चटनी के साथ आप सॉस के साथ, चाय के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मज़े के बनते हैं ये।
तो आप भी एक बार इन potato zinger की Recipe को ज़रूर ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इंजॉय करें इसको बना के। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी Snacks बनते हैं ये बहुत ही कम टाइम में। तो अगर अच्छी लगी है वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको ये Recipe कैसी लगी या आपने ये Recipe ट्राई की है या नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू tasty recipes के साथ। Thanks for watching this video.